आज हम देखेंगे निम्नलिखित अवधारणाओं से संबंधित मिथ्या धारणाएँ और कुछ गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या का मान 38 प्रतिशत है? कुछ बच्चे प्रतिशत चिन्ह का अर्थ नहीं समझ पाते। वे सोचते हैं कि प्रतिशत मतलब सौ और 38 प्रतिशत का अर्थ है 38 गुणा सौ। इस समझ से वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। ध्यान रहे, प्रतिशत मतलब एक बटे सौ, इसलिए अड़तीस प्रतिशत मतलब अड़तीस बटे सौ, इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, पंद्रह फलों की थैली में कुल पाँच आम हैं और शेष सभी चीकू हैं। ज्ञात कीजिए आम की संख्या का चीकू की संख्या से अनुपात यानी रेशियो क्या है। कुछ बच्चे सवाल में दी जानकारी को ठीक से नहीं समझते तथा क्या पता करना है इसको नजरअंदाज करते हैं। वे पंद्रह और पाँच ये दोनों संख्याएँ सवाल और ऑप्शन एक दोनों में देखकर सोचते हैं कि ऑप्शन एक ही दिए सवाल का जवाब है, इसलिए वे ऑप्शन एक का चयन करते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। हमें सवाल को ठीक से पढ़ना चाहिए तथा क्या दिया है और क्या पता करना है इसे ठीक से समझना चाहिए। केवल तभी हम सही जवाब दे पाएँगे। यहाँ पंद्रह फलों की कुल संख्या है, जिसमें से पाँच आम हैं। हम कह सकते हैं कि थैली में चीकू की संख्या बराबर पंद्रह ऋण पाँच बराबर दस है। इस तरह से आम की संख्या का चीकू की संख्या से अनुपात पाँच अनुपात दस है, इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा तीन, यदि किसी संख्या का चार बटे तीन प्रतिशत संख्या चौबीस है तो वह संख्या क्या है? अज्ञात संख्या पता करने के लिए बच्चे प्रतिशत चिन्ह को नजरअंदाज कर देते हैं और चार बटे तीन का चौबीस से गुणन करते हैं, जिससे उन्हें बत्तीस यह जवाब प्राप्त होता है, लेकिन यह एक गलत जवाब है, इसलिए ऑप्शन एक गलत जवाब है। यह गलती सवाल को ठीक से न समझने के कारण होती है। यहाँ हमें ऐसी संख्या चाहिए जिसका चार बटे तीन प्रतिशत चौबीस है। अगर हम अज्ञात संख्या को x माने तो हम कह सकते हैं कि चार बटे तीन प्रतिशत गुणा x बराबर चौबीस। चूँकि प्रतिशत का अर्थ एक बटे सौ है, इसलिए हम लिख सकते हैं चार बटे तीन गुणा एक बटे सौ गुणा x बराबर चौबीस।
इसे ही हम लिख सकते हैं x बराबर चौबीस गुणा सौ गुणा तीन बटे चार बराबर छह गुणा सौ गुणा तीन बराबर एक हज़ार आठ सौ। इस प्रकार हमें अज्ञात संख्या यानी x का मान प्राप्त होता है एक हज़ार आठ सौ। इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। अब चलिए जानते हैं वृद्धि प्रतिशत और ह्रास प्रतिशत से संबंधित कुछ गलतियाँ। गलती एक, कुछ बच्चे सोचते हैं कि वृद्धि प्रतिशत यानी परसेंटेज इंक्रीज कभी भी सौ प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकता, लेकिन यह एक गलत समझ है। मान लीजिए किसी दुकानदार को एक रुपया खर्च करने पर तीन रुपए मिलते हैं तो उसका लाभ होगा दो रुपए और लाभ प्रतिशत होगा दो बटे एक गुणा सौ बराबर दो सौ प्रतिशत। गलती दो, यदि सौ में पच्चीस प्रतिशत की कमी होती है तो जवाब पचहत्तर आता है। इससे बच्चों की धारणा बन जाती है कि सौ प्राप्त करने के लिए पचहत्तर में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी, लेकिन यह एक गलत समझ है। सही समझ यह है कि यदि सौ में पच्चीस प्रतिशत की कमी होती है तो जवाब पचहत्तर ज़रूर आता है, लेकिन जब पचहत्तर में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो परिणाम पचहत्तर धन पचहत्तर का पच्चीस प्रतिशत बराबर पचहत्तर धन पच्चीस बटे सौ गुणा पचहत्तर बराबर पचहत्तर धन अठारह दशमलव सात पाँच बराबर तिरानवे दशमलव सात पाँच आता है। परिणाम सौ नहीं आता। गलती तीन, यदि सौ में से बीस प्रतिशत का ह्रास होता है तो परिणाम अस्सी आता है। इससे बच्चों की मिथ्या धारणा बन जाती है कि अस्सी से सौ प्राप्त करने के लिए बीस प्रतिशत की वृद्धि आवश्यक होगी, लेकिन यह भी गलत समझ है। यहाँ अस्सी से सौ प्राप्त करने के लिए बीस की वृद्धि आवश्यक है, लेकिन यह आधार अस्सी होगा क्योंकि वृद्धि अस्सी में हो रही है, इसलिए वृद्धि प्रतिशत होगा बीस बटे अस्सी गुणा सौ बराबर पच्चीस प्रतिशत। आज हमने देखी निम्नलिखित अवधारणाओं से संबंधित मिथ्या धारणाएँ और कुछ गलतियाँ।